Hey guys, what's up? I hope you are all doing well. मेरा नाम Vivek Kumar है, मैं आप सभी का PSC Journey channel पे स्वागत करता हूँ। आज है 28 फरवरी 2024, सेकेंड लास्ट दिन आपका सेकेंड मंथ का 2024 का आज का दिन। यहाँ पर I hope काफ़ी लोग इंतजार कर रहे होंगे इस क्लासेस का। ये क्लासेस जो है वो रोज़ सुबह 8 बजे होती है। जो नए लोग हैं मैं उनको बता दूं, ये क्लासेस आपकी बाइलिंगुअल्स में कवर कराई जाती है। यहाँ पे जो भी नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं वो आपको इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं। जहाँ पे Telegram पे जो लोग नहीं जुड़े हैं, डिस्क्रिप्शन में Telegram लिंक आपको अटैच किया हुआ है, उस लिंक पे क्लिक करके Telegram को ज्वाइन कर लीजिए। वहीं पे आपको सारे पीडीएफ्स प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और नोट्स बना सकते हैं। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर बिना किसी देरी के। सबसे पहला news आपके सामने ये रहा, ये एमपी से रिलेटेड news है, उज्जैन डिस्ट्रिक्ट से। यहाँ पे पहला वैदिक क्लॉक जो है वो इंस्टॉल होने जा रहा है और इसका उद्घाटन यहाँ पे, इसका इनॉग्रेशन जो है वो मोदी जी के द्वारा 1 मार्च को किया जाएगा। उसी से रिलेटेड news है, वैदिक घड़ी आप यहाँ पे देख सकते हैं, एमपी के उज्जैन में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी, दुनिया की ये वर्ल्ड की फर्स्ट वैदिक क्लॉक यहाँ पे इंस्टॉल्ड होने जा रही है। और यहाँ पे ये जो इंस्टॉल होगा ये बेसिकली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 1 मार्च को शहर के जंतर मंतर पर 85 फुट ऊंचे टावर पर इसको स्थापित वैदिक घड़ी का वर्चुअल उद्घाटन यहाँ पे मोदी जी के द्वारा किया जाएगा। ये दुनिया का पहला वैदिक घड़ी है जो कि प्राचीन भारतीय पारंपरिक पंचांग के अनुसार ये जो है इसमें टाइम जो है वो डिस्प्ले कराया जाएगा, डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा। और इसको बेसिकली मध्य प्रदेश के उज्जैन जिला में इसको इंस्टॉल किया जा रहा है। कहाँ पे उज्जैन बेसिकली पड़ता है देखते हैं, मैप से इसको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ ये आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश का मैप आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। यहाँ इसकी कैपिटल जो है वो भोपाल है और यहाँ पे इंदौर के बगल में आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंदौर से जस्ट ऊपर आपको उज्जैन जिला आप देख पा रहे होंगे, रतलाम के नीचे, यहीं पे इसको इंस्टॉल किया जा रहा है। मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये किन किन राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर कर रहा है। तो महाराष्ट्र के साथ शेयर कर रहा है, गुजरात के साथ, राजस्थान के साथ, उत्तर प्रदेश के साथ, छत्तीसगढ़ के साथ। तो इन सभी राज्यों के साथ ये अपना बाउंड्री जो है वो शेयर करता है। मध्य प्रदेश भारत का सबसे लार्ज शहर, लार्ज स्टेट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो इसकी यहाँ पे स्टेट बर्ड जो है वो इस, वो बेसिकली फ्लाई कैचर जो है यहाँ की राज्य पक्षी जिसको कह सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट टोटल यहाँ पे 55 आप यहाँ पे देख सकते हैं, 10 डिवीजन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। राज्य फूल की बात करें तो व्हाइट लिली यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इस राज्य का जो फॉर्मेशन हुआ था वो 26 जनवरी 1950 को हुआ था, ये ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, तो इसी से रिलेटेड पहला news था, ध्यान रखिएगा। दुनिया का पहला वैदिक घड़ी जो है वो जंतर मंतर जो उज्जैन में है उस वहाँ पे इंस्टॉल होने जा रहा है और इसका इनॉग्रेशन मोदी जी के द्वारा 1 मार्च को किया जाएगा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं सेकेंड news की तरफ।
दूसरा news जो है वो बेसिकली एनजीओ डे से रिलेटेड है। एनजीओ डे जो बेसिकली नॉन प्रॉफिट और ये बेसिकली नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन कहलाता है और नॉन गवर्नमेंट संगठन है ये, जहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं समाज में योगदान देने को लेकर के इसमें वर्क करते हैं। ये दिवस जो है बेसिकली 89 कंट्रियों से ज़्यादा देशों में ये सेलिब्रेट किया जाता है, जो कि छः महाद्वीप से में मनाया जाता है। यह एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में इसको सेलिब्रेट करते हैं। विश्व एनजीओ दिवस का अगर मैं बात करूं, वैश्विक उद्घाटन कार्यक्रम जो है वो फिनलैंड के विदेश मंत्रालय द्वारा 27 फरवरी 2014 को हेलसिंकी फिनलैंड में आयोजित किया गया था। देख सकते हैं, तो एनजीओ डे को जो होस्ट किया गया था वो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के द्वारा किया गया था फिनलैंड के, और इसको होस्ट किया गया था 27 फरवरी 2014 को। कहाँ पे? हेलसिंकी में, जो कि कहाँ पे है? फिनलैंड में है। ये ध्यान रख सकते हैं। और आज आप देख सकते हैं 2024, 10 साल बाद अभी आप देख सकते हैं छः कॉन्टिनेंट से ज़्यादा और 89 देशों में इसको बेसिकली सेलिब्रेट किया जा रहा है आज के डेट में, जो कि एक non profit non government organisation है। और जितने भी लोग यहाँ पे काम करते हैं वो सोसाइटी के लिए काम करते हैं, वो समाज में योगदान देने के लिए काम करते हैं। तो 27 फरवरी को एनजीओ डे सेलिब्रेट किया जाता है, ये ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं अगले news की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नवाज शरीफ की बेटी है जो यहाँ पे पहली वुमेन सीएम बनी है पाकिस्तान पंजाब प्रोविंस की, जिनका नाम क्या है? मरियम नवाज। याद रख सकते हैं, जो किस पार्टी से बिलोंग करती है? पीएमएलएन यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पार्टी से ये बिलोंग करती है। और इनको अभी मुख्यमंत्री चुनाव में इनको जीत हासिल मिली है। इनकी उम्र 50 वर्ष है आज के डेट में, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पार्टी के वरिष्ठ उपाध्यक्ष के रूप में ये कार्यरत हैं। इसके साथ साथ ये पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ की बेटी भी है, ये ध्यान रख सकते हैं। और पाकिस्तान के पंजाब प्रांत की पहली महिला मुख्यमंत्री बनकर के एक इन्होंने ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है, तो इसको ध्यान में रख सकते हैं। इनका नाम है मरियम नवाज और पहली वुमेन सीएम यहाँ पे बनी है पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस में, ये ध्यान रख सकते हैं। मरियम नवाज किसकी बेटी है? तो जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे उनकी बेटी है, नवाज शरीफ की बेटी है। ठीक है, अगला news जो है वो बेसिकली शाही इमाम को लेकर के है। शाही इमाम मतलब शाह मतलब होता है किंग और इमाम मतलब होता है उत्तराधिकार। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो बेसिकली पूजा कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो लीड करते हैं, वर्शिप्स को लीड करते हैं किसी मॉस्क्यूज में, तो दिल्ली जामा मस्जिद में यहाँ पे शाही इमाम के जो बेटे हैं उनको यहाँ पे उत्तराधिकार यहाँ पे घोषित किया गया है। सैयद अहमद बुखारी जो है वो बेसिकली एक तरह से दिल्ली के जामा मस्जिद के आ, मस्जिद के मौजूदा शाही इमाम है सैयद अहमद बुखारी, और ये अपने बेटे को अपना उत्तराधिकार यहाँ पे घोषित किए हैं, ये ध्यान रख सकते हैं। जामा मस्जिद के पहले इमाम हजरत सैयद अब्दुल गफूर शाह बुखारी शाही इमाम थे, जो तिरसठ साल की उम्र में शाही इमाम नियुक्त किया गया था इनको, ठीक है। शाहिद सबन बुखारी जो है यहाँ पे उनतीस वर्ष के, जिनको अपॉइंट किया, अपॉइंट किया गया है सैयद सबन बुखारी को मस्जिद के नायब इमाम के रूप में यहाँ पे नियुक्त किया गया है, याद रख सकते हैं इसको। तो ये दस्तारबंदी समारोह, इस, इस समारोह को क्या कहते हैं, इस सेरेमनी को क्या कहते हैं, दस्तारबंदी समारोह में ये ध्यान रख सकते हैं सैयद सबन बुखारी को मस्जिद के नायब इमाम के रूप में नियुक्त किया गया था। और अभी फिलहाल ये अपने बेटे को सक्सेसर के रूप में दिल्ली जामा मस्जिद के इमाम के रूप में इनको यहाँ पे घोषित किया गया, तो ध्यान रख सकते हैं, उसी को लेकर के news है। अगला news की तरफ बात करें तो ये news बेसिकली उज्बेकिस्तान से है, जहाँ पे एक कफ सिरप पीने के वजह से 68 बच्चों की जान चली गई और यहाँ पे 23 लोगों को यहाँ पे जेल भेजा गया है, क्योंकि वो 23 लोग इसमें कहीं ना कहीं इन्वॉल्व थे। और सबसे बड़ी बात, वो सिरप को जो इम्पोर्ट किया गया था वो इम्पोर्ट हमारे देश भारत से किया गया था। जो उस कफ सिरप कंपनी थी, जहाँ जिस कंपनी से उसको इम्पोर्ट किया गया था उज्बेकिस्तान, उनके जो उनके जो डायरेक्टर हैं रघुवेंद्र प्रताप, उनको यहाँ पे सबसे लंबा जेल यहाँ पे भेज जेल की सज़ा हुई है, जो कि 20 साल की है, ध्यान रख सकते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ के तरफ से ये कंफर्म किया गया है कि जो सिरप यहाँ से इंपोर्ट कराया गया था उज्बेकिस्तान, यहाँ से इंपोर्ट होकर के, यहाँ से एक्सपोर्ट होकर के उज्बेकिस्तान में इंपोर्ट हुआ था, वो सिरप में हजार्डस केमिकल्स पाए गए हैं। जो केमिकल्स कौन से प्रेजेंट थे उसके अंदर, तो इथिलीन ग्लाइकोल या फिर डाइथिलीन ग्लाइकोल जो है वो केमिकल प्रेजेंट थे, जिसके वजह से अड़सठ बच्चों की जान चली गई। और उसी को लेकर के यहाँ पे ये news है। और इसी के वजह से तेईस लोग के साथ साथ जो कंपनी के डायरेक्टर है रघुवेंद्र प्रताप, उनको यहाँ पे जेल की सज़ा सुनाई गई है। उज्बेकिस्तान में ये बहुत बड़ा हादसा आपको देखने को मिला है, ठीक है, जो कि एक बहुत दुखदाई हादसा है यहाँ पे, जो कि नहीं होना चाहिए था, ठीक है। उज्बेकिस्तान की अगर हम लोग बात करें तो ये बेसिकली तुर्कमेनिस्तान आप देख सकते हैं, कजाकिस्तान देख सकते हैं, ताजिकिस्तान देख सकते हैं, किर्गिस्तान, और ये इन सभी देशों से ये आपका घिरा हुआ है, अफगानिस्तान से घिरा हुआ है, ये ध्यान रख सकते हैं। अरल सी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उज्बेकिस्तान की अगर हम लोग बात करें तो इसकी कैपिटल जो है वो ताशकंद है, ये ध्यान रख सकते हैं। और एक सेंट्रल एशियन नेशन आप इसको कह सकते हैं, जो पहले यूएसएसआर का हिस्सा हुआ करता था। यहाँ पे बहुत सारे मस्जिद हैं और ये उसी के लिए फेमस है। सिल्क रोड के से ये आपका लिंक करता है। करेंसी की बात करें उज्बेकिस्तानी सोम आप यहाँ पे देख सकते हैं। लैंग्वेज की बात करें तो उज्बेक है और यहाँ पे आप देख सकते हैं पॉपुलेशन यहाँ पे लगभग साढ़े तीन करोड़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्रेसिडेंट की बात करें तो शवकत मिर्जियोयेव है, ये ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड news है, समझिएगा इसको अच्छे से कवर करते हुए चलिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले news की तरफ।
अगला news जो है वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड है और यहाँ पे आर अश्विन के द्वारा सबसे ज़्यादा टेस्ट विकेट यहाँ पे लिया गया है, जो कि तीन सौ चौवन विकेट यहाँ पे लिया गया है और अनिल कुंबले को ये पीछे छोड़ चुके हैं। तीसरे नंबर पे हरभजन सिंह देख सकते हैं दो सौ पैंसठ विकेट के साथ, कपिल देव 219 विकेट के साथ और रविंद्र जडेजा 211 विकेट के साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अश्विन ने भारत में टेस्ट में सबसे ज़्यादा टेस्ट विकेट लिया है और कुंबले को यहाँ पे पीछे कर दिया है। कितने मैचों की बात यहाँ पे कही जा रही है? तो अगर मैं बात करूँ कुंबले के द्वारा ये साढ़े तीन सौ का जो विकेट इन्होंने हासिल किया था, ये तिरसठ मैचों में इन्होंने हासिल किया था, जो कि एवरेज बनता है चौबीस दशमलव आठ आठ। बल्कि अश्विन ने तीन सौ इक्यावन विकेट यहाँ पे लिए हैं और 59 टेस्ट खेले हैं और यहाँ पे एवरेज जो बनता है इक्कीस दशमलव चार जीरो का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अश्विन के द्वारा सबसे ज़्यादा विकेट यहाँ पे लेकर के इन, इन्होंने अपने आप को टॉप पे पहुँचा दिया है, अपने आप को देख सकते हैं अनिल कुंबले को पीछे छोड़ दिया है। मैचेस की बात करें तो मैचेस में भी ये बेसिकली चार मैच पहले ही इन्होंने अनिल कुंबले जी का टारगेट को क्रॉस कर दिया है, ये ध्यान रख सकते हैं। अगला news जो है वो बेसिकली news जो है पहला सेप्टिक टैंक क्लीनिंग रोबोट आपको देखने को मिलेगा, जो कि स्वच्छ भारत को, को क्या कर रहा है, मजबूत कर रहा है। ये सेप्टिक टैंक क्लीनिंग रोबोट जो है, जो हाथ से मैला ढोने, मैल ढोने की प्रथा को खत्म करने के लिए एंड टू एंड समाधान पेश करता है। ठीक है, इसमें क्या कहा जा रहा है, ये एक स्वच्छता अभियान को मजबूत कर रहा है। होमोसेप एटम नामक तकनीक मैनुअल सफाई विधियों को हल करता है और उन्हें रोबोटिक सफाई विधियों में बदल देता है। तो एक तरह से एक जो भी मैनुअल क्लीनिंग मेथड हो, से जो भी गंदगी वगैरह साफ होती थी, उसको यहाँ पे इसके द्वारा जो सेप्टिक टैंक है, जिसको जो सेप्टिक टैंक है वो क्या करता है, होमोसेप जो है वो मैनुअल क्लीनिंग मेथड को रोबोटिक क्लीनिंग मेथड में कन्वर्ट कर देता है, जहाँ पे आप किसी भी तरह का कोई भी मैनुअल क्लीनिंग करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये एक स्टार्टअप है जो कि यहाँ पे मद्रास के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा स्टार्ट किया गया है, जो कि technology business incubator of IT Madras से विकसित किया गया है। ठीक है, तो ये ध्यान रख सकते हैं होमोसेप। ठीक है, तो ये उसी से रिलेटेड news है, ये ध्यान रख सकते हैं। ये एक अभी स्टार्टअप है यहाँ पे आईआईटी मद्रास का। अगले news की तरफ बढ़ते हैं, त्रिपुरा से रिलेटेड news है news है। त्रिपुरा के जो मुख्यमंत्री हैं मनिक साहा, उनके तरफ से शहरी समृद्धि उत्सव का यहाँ पे उद्घाटन किया गया और ये दूसरा एडिशन यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, तो दूसरा एडिशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और एक तरह से ये ग्रामीण क्षेत्र में ये बेसिकली ये फेस्टिवल जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। टी आर एल एम के माध्यम से केवल ग्रामीण क्षेत्रों का ये बेसिकली ये उत्सव मनाया जाता है। अब ये शहरी क्षेत्र में भी लेकिन अब शुरू हो गया है। पहले ये सिर्फ ग्रामीण क्षेत्र में ही मनाया जाता था ये फेस्टिवल, लेकिन अब फिलहाल ये शहरी क्षेत्र में भी मनाना स्टार्ट कर दिया गया है। यहाँ पे तीन और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं, पूर्वोत्तर राज्य हैं, जो इसमें पहली बार हिस्सा भी लिए हैं। आप देख सकते हैं तीन नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स भी इसमें पहली बार हिस्सा लिए हैं, ये ध्यान रख सकते हैं। यहाँ पे अगरतला आप देख सकते हैं, ठीक है, अगरतला में यहाँ पे त्रिपुरा अर्बन लिवलीहुड मिशन का आयोजन देखने को मिला है, जो कि चिल्ड्रन पार्क में है, ये ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, तो त्रिपुरा की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी बाउंड्री जो है वो मिजोरम के साथ शेयर हो रही है, असम के साथ शेयर कर रहा है, और इसकी कैपिटल जो है वो कैपिटल आपका अगरतला देखने को मिलेगा। ठीक है, चीफ मिनिस्टर जो है वो मनिक साहा है। ग्रीन इंपेरियल पिजन यहाँ की राज्य पक्षी है। फूल की बात करें तो रोज चेस्टमस्ट आप देख सकते हैं। तो ये बेसिकली तीन साइड से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ये ध्यान रख सकते हैं। तो उसी से रिलेटेड न्यूज़ है, ये कवर कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये ध्यान रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले news की तरफ। अगला news यहाँ पे पेटीएम के जो सीईओ हैं जो विजय शेखर शर्मा के द्वारा यहाँ पे रिजाइन कर दिया गया है पेटीएम पेमेंट बैंक से। तो पेटीएम के जो फाउंडर है, संस्थापक है विजय शेखर शर्मा ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड के अंशकालिक कार्यकारी अध्यक्ष से इन्होंने क्या किया है, इस्तीफा दे दिया है। और यहाँ पे अगर पीपीबीएल की बात करें, पेटीएम पेमेंट बैंक लिमिटेड की बात करें, तो एक तरह से पूर्व सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के जो जो अध्यक्ष श्रीनिवासन श्रीधर, सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी देवेंद्र नाथ सारंगी और बीओबी के पूर्व कार्यकारी निदेशक अशोक कुमार गर्ग और पूर्व आईएएस अधिकारी रजनी सेखरी सिब्बल की नियुक्ति के साथ अपने निदेशक मंडल का भी इनके द्वारा पुनर्गठन किया गया है। तो ये सारे लोग जो है वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के रूप में यहाँ पे इन लोगों को ज्वाइन किए हैं और एक तरह से ये इसको संभाल रहे हैं। ठीक है, अगले news की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे जो अगला news है, एक छोटे सैटेलाइट्स के लिए एक नया स्टेशन यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया गया है। स्पेस पोर्ट की बात करें और ये कंस्ट्रक्ट कहाँ पे किया गया है, ये कंस्ट्रक्ट किया गया है तमिलनाडु के एक छोटे से डिस्ट्रिक्ट में, तूथा टूथ तूथुकुडी तूथुकुडी जिले में ये बेसिकली इसको यहाँ पे उद्घाटन यहाँ पे किया किया जाएगा मोदी जी के द्वारा। ये पूरी तरह से बंद करके तैयार हो गया है। नया स्पेस पोर्ट की बात करें तो श्रीलंका के हवाई क्षेत्र के कारण रॉकेट डाइवर्जन की आवश्यकता को यह क्या कर देगा, समाप्त कर देगा। और भूमध्य रेखा के करीब स्थित होने और पास में प्रणोदन परिसर होने से समय और लागत को भी ये क्या करेगा, कम कर देगा। या छोटे उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए समर्पित होगा और इसी को लेकर के ये बेसिकली news है। अंतरिक्ष उद्योग के लिए पारिस्थितिक तंत्र बनाने के लिए सुविधा के करीब एक अंतरिक्ष औद्योगिकी पार्क और प्रोपेलेंट पार्क बनाया जाएगा। तो अभी फिलहाल ये इंडस्ट्रियल पार्क और प्रोपेलेंट पार्क यहाँ पे जो इससे रिलेटेड यहाँ के स्पेस जो एरिया है उससे क्लोज में इसको बनाया जाएगा ताकि एक तरह से इकोसिस्टम को क्रिएट किया जा सके स्पेस इंडस्ट्री में। ठीक है, तो याद रख सकते हैं ये स्मॉल सैटेलाइट जो है वो लॉन्च यहाँ पे लॉन्च करने के लिए ये डेडिकेटेड है। ये स्पेस पोर्ट जो कि कहाँ पे, तूथुकुडी डिस्ट्रिक्ट, कहाँ पे ये पड़ता है तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं रामनाथपुरम के नीचे आप देख सकते हैं तूथुकुडी डिस्ट्रिक्ट में ये बेसिकली इसका उद्घाटन होने वाला है। राज्यपाल की बात करें तो आर एन रवि यहाँ के राज्यपाल हैं, मुख्यमंत्री यहाँ के एम के स्टालिन हैं, कैपिटल यहाँ पे आपको चेन्नई देखने को मिलेगा। पहले इसको मद्रास स्टेट के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब इसको एक नवंबर 1956 से इसका, इसको तमिलनाडु के रूप में इस, इस स्टेट को एक्सेप्ट कर लिया गया, ये ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड news है, इसको समझ जाइएगा। अगर मैं तमिलनाडु की बात करूं तो ये किन किन राज्यों के साथ बाउंड्री टच कर रहा है, तो केरल हो गया, कर्नाटका हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, इन सभी राज्यों के साथ ये अपना बाउंड्री जो है वो शेयर कर रहा है, ठीक है, इसको ध्यान रख सकते हैं। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट, एक ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है pcs एग्जाम में, बताइएगा मुझे किस जगह पर आकर के मिलती है। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट किस जगह पे आकर के मिलती है, उस जगह का नाम बताना है आपको, कमेंट सेक्शन में आंसर करते हुए चलिएगा, ठीक है। अगला news यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंच नेवी के द्वारा यहाँ पे जो चीफ है एडम पायरे वेंडियर, इनके द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर दिल्ली में इनको ऑफर ऑनर मिला है, ये ध्यान रख सकते हैं। तो एडमिरल पेरी वेंडियर जो है वो तीन दिन ऑफिशियल विजिट के लिए इंडिया आए हैं, आधिकारिक विजिट में। इन्होंने यहाँ पे मेडन ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस में पार्ट लिया है। पहली मानवीयता सहायता और आपदा राहत थीम वाले हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी अभ्यास में भी इन्होंने भाग लिया है। इनके द्वारा भारतीय समकक्ष एडमिरल आर हरि कुमार के साथ साथ सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे और वायुसेना प्रमुख chief marshal V R Chaudhari के साथ इन्होंने व्यापक बातचीत की है। तो ये ध्यान रख सकते हैं, फ्रेंच नेवी चीफ जो है वो एडीएम एडमिरल पायरे के द्वारा यहाँ पे गार्ड ऑफ ऑनर जो है उनके द्वारा रिसीव हुआ है। कहाँ पे? ये दिल्ली में हुआ है, ये ध्यान रख सकते हैं। अगले news की तरफ बात करें तो यहाँ पे गगनयान मिशन को लेकर के यहाँ पे एक और कदम आगे बढ़ाया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं चार एस्ट्रोनॉट्स को यहाँ पे सेलेक्ट किया गया गगनयान मिशन को लेकर के और उनका नाम का यहाँ पे खुलासा किया गया मोदी जी के द्वारा। यहाँ पे ग्रुप कैप्टन की बात करें तो प्रशांत बालकृष्णन नैयर देख सकते हैं, ग्रुप कैप्टन अजित कृष्णन देखने को मिलेगा, ग्रुप कैप्टन अंगद प्रताप देखने को मिलेगा और विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला। ये चार पायलट हैं जिनको ट्रेनिंग दिया जा रहा है एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग फैसिलिटी में, कहाँ पे? बेंगलुरु में। और ये गगनयान मिशन जो है, जो कि पहला मैंड स्पेस मिशन होने जा रहा है, जो कि लॉन्च कब होगा? 24-25 के बीच में होगा। यहाँ पे उसी को लेकर के यहाँ पे इनको ट्रेनिंग दिया जा रहा है। और यहाँ पे तीन स्पेस प्रोजेक्ट ऑल्सो यहाँ पे 1800 करोड़ रुपए की लागत से इन अंतरिक्ष परियोजनाओं की भी लॉन्च की गई है, तो ये ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो गगनयान मिशन के लिए पूरी तरह से पायलट्स भी तैयार है, उनको पूरी तरह से ट्रेनिंग दी जा रही है, हर एक चीज़ उनको गाइड की जा रही है, तो ये ध्यान रख सकते हैं, उसी से रिलेटेड news है। अगले news की तरफ बढ़े तो ये news जो बेसिकली है, ये news है आपका नॉर्डिक बाल्टिक एट। यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्डिक बाल्टिक एट आठ देशों के साथ ये बेसिकली जो है ये एक संगठन है और एक तरह से ये क्या करता है, फोकस किसके ऊपर करता है, सहयोग और विश्वास पर ये आपका केंद्रित होता है। तो आठ देश यहाँ पे इंडिया विजिट में है और ये एक तरह से नॉर्डिक बाल्टिक आठ एक क्षेत्रीय सहयोग प्रारूप है जो जिसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डेनमार्क देखने को मिलेगा, एस्टोनिया देखने को मिलेगा, Finland, Iceland, Latvia, Lithuania, Norway और स्वीडन। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सभी देश जो है वो इसमें शामिल हैं। और इसकी स्थापना 1992 को हुई थी। एक सहयोग अनौपचारिक और गैर संस्थागत है, ये ध्यान रख सकते हैं। 2024 में इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा है? तो स्वीडन कर रहा है, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आठों कंट्री जो है वो बेसिकली भारत यात्रा सहयोग और विश्वास पर केंद्रित है, ये ध्यान रख सकते हैं। तो नॉर्डिक बाल्टिक एल्ट देखने को मिलेगा, एक तरह से क्या है, एक क्षेत्रीय सहयोग प्रारूप है, ये ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला जो news है वो चंद्रशेखर आजाद जी से रिलेटेड है। अभी उनका यहाँ पे डेथ एनिवर्सरी 27 फरवरी को सेलिब्रेट किया गया है। अ, इनकी मृत्यु 1931 में ही हुई थी। तो यहाँ पे पुण्यतिथि यहाँ पे आप देख सकते हैं, जिनको चंद्रशेखर आजाद के नाम से भी जाना जाता था। इनका पूरा नाम था चंद्रशेखर सीताराम तिवारी। ठीक है, चंद्रशेखर आजाद के नाम से ये विख्यात थे। ये एक भारतीय क्रांतिकारी भी थे। यहाँ पे हिंदू रिपब्लिक और एसोसिएशन के संस्थापक रह चुके हैं। इसके संस्थापक राम प्रसाद बिस्मिल, ध्यान रख सकते हैं, राम प्रसाद बिस्मिल एसोसिएशन को उसके नए नाम हिंदू सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन के तहत पुनर्गठित किया गया है। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड ये news है। यहाँ पे सीडोनिम बलराज का प्रयोग करते हैं या अक्सर छद्म नाम बलराज का प्रयोग करते हैं, ये ध्यान रख सकते हैं, बलराज। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड है, ये ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की बात करें तो उसमें बहुत सारे, बहुत सारे संस्थापक जैसे संस्थापक राम प्रसाद बिस्मिल हो गए, रोशन सिंह हो गए, राजेंद्र प्रसाद लाहिड़ी हो गए, अशफाकुल्ला खान की मृत्यु के बाद हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन को उसके नए नाम हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन के तहत इसको पुनर्गठित कर दिया गया था। तो ये ध्यान रख सकते हैं। तो उसी से ये यहाँ से क्वेश्चंस निकल के आते हैं कि हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। तो ये सारी चीज़ें जो है वो ध्यान में रखते हुए चलिएगा। अगला जो यहाँ पे news है वो गगनयान मिशन से रिलेटेड है। देख सकते हैं किस तरह से ये ऊपर वाला जो एरिया है इसको कहा जाता है क्रू मॉडल, और यहाँ पे एस्ट्रोनॉट ही रहते हैं। ये इसके नीचे वाले पार्ट में सर्विस मॉडल आपको देखने को मिलेगा और इसके नीचे वाले पार्ट में ऑर्बिट मॉड्यूल देख सकते हैं। सात दिन यहाँ पे रह सकते हैं, तीन एस्ट्रोनॉट के यहाँ पे जगह है, ये ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, G S L V form, G S L V rocket से इसको यहाँ पे प्लेस किया जाएगा गगनयान मिशन को, और एक तरह से ऑर्बिट के एयरक्राफ्ट में ही इसको रखा जाएगा। यहाँ पे इनका उद्देश्य क्या है कि भारत के मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम का प्रारंभिक अंतरिक्ष यान होना है। इसको बड़े पैमाने पर स्वतः 5.3 मैट्रिक टन कैप्सूल दो या तीन व्यक्ति दल के साथ सात दिनों तक 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी की परिक्रमा करना है, देख सकते हैं। और एच के द्वारा जो मैन्युफैक्चर है वो क्रू मॉडल का निर्माण यहाँ पे किया गया है, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड है, ये ध्यान रख सकते हैं। यहाँ पे जो सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड कौन कर रहा है, डीआरडीओ की तरफ से सपोर्ट प्रोवाइड किया जा रहा है ताकि मानव केंद्रित प्रणालियाँ और प्रौद्योगिकी के लिए सहायता प्रदान की जा सके, ठीक है। तो गगनयान मिशन यही आप देख सकते हैं 2024-25 में ये लॉन्च होने वाला है और यहाँ पे तीन एस्ट्रोनॉट जो है वो जाने वाले हैं, ये ध्यान रख सकते हैं। उसी से रिलेटेड ये आपका news था। अगला news जो है, तीसरा सबसे बड़ा मस्जिद जो है वो अल्जीरिया में बनने जा रहा, बन गया है और ये बेसिकली उसी को लेकर के ये news है। दुनिया की बात यहाँ पे कही जा रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रमजान के पहले, अल्जीरिया के रमजान से पहले दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद जामा अल जाजेर का यहाँ पे उद्घाटन किया गया है। दो सौ पैंसठ मीटर के सबसे ऊंची इमार है ये, मीनार है ये, और इसमें एक लाख बीस हजार लोग यहाँ पे बैठ सकते हैं। देख सकते हैं इसकी कैपेसिटी कितनी ज़्यादा है। और यहाँ पे सात वर्षों में निर्मित आधुनिकतावादी डिजाइन से सजाया गया है। इसमें एक पुस्तकालय है, दस लाख तक पुस्तकों के लिए भी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मॉडर्न डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगा। बहुत सारी लाइब्रेरी आप देख सकते हैं, लगभग दस लाख पुस्तकें यहाँ पे इस पुस्तकालय में आपको देखने को मिलेगी। मॉस्क्यू की कैपेसिटी कितने की है, तो एक लाख बीस हजार लोग रह सकते हैं, ये ध्यान रख सकते हैं। तो उसी से रिलेटेड ये आपका news था। अगले news की तरफ बढ़ते हैं। तो पहले अल्जीरिया देख लीजिए। अल्जीरिया का है नॉर्थ अफ्रीका में ये कंट्री आपको देखने को मिलेगा। मोरक्का, टूनिशिया, लिबिया, मॉरिटानिया, तो ये सारे कंट्री के ऊपर ये देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ की कैपिटल अल्गायस है, यहाँ की लैंग्वेज अरबिक है। प्रेसिडेंट की बात करें तो अब्दुल मजीद टेबोनी है। प्राइम मिनिस्टर की बात करें नादिर लारबोनी है, ये ध्यान रख सकते हैं। करेंसी अल्जीरियन डिनार यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये उसी से रिलेटेड news है, ये ध्यान रख सकते हैं। अगला news यहाँ पे देख सकते हैं, रेलवे प्रोजेक्ट को लेकर के मोदी जी के द्वारा इकतालीस हजार करोड़ रुपए का यहाँ पे उद्घाटन किया गया है, दो हजार रेलवे इंफ्रा प्रोजेक्ट को लेकर के। यहाँ पे मोदी जी के द्वारा नींव रखी गई है पाँच सौ चौवन स्टेशंस को लेकर के, और एक तरह से उसको वापस से पुनर्विकसित करने की बात यहाँ पे कही जा रही है, पुनर्विकास करने की बात यहाँ पे कही जा रही है। पंद्रह सौ रोड ओवरब्रिज और अंडरपास भी यहाँ पे इसके साथ साथ विकसित किए जाएंगे। यहाँ पे गोमती नगर स्टेशन यहाँ पे इसका उद्घाटन यहाँ पे यूपी में किया गया है। इसके साथ साथ स्टेशन का पुनर्विकास तीन सौ पचासी करोड़ की अनुमति लागत पर होगा। तो ये सारे चीज़ें जो हैं वो आप एक बार देख सकते हैं यहाँ पे।
कितने तेज़ी से यहाँ पे डेवलपमेंट चल रहा है। तो रेलवे में भी अब यहाँ पे बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं रेलवे जो है एक तरह से डेस्टिनेशन तक पहुँचाता है और काफ़ी रीजनेबल रेट्स में पहुँचाता है। तो सभी लोग ज़्यादातर प्रेफर करते हैं शर्ट्स को लेकर के, इसीलिए उसी से रिलेटेड ये आपका news है, ठीक है। तो ये ध्यान रख सकते हैं, 2000 प्रोजेक्ट जो है रेलवे प्रोजेक्ट्स यहाँ पे इसका उद्घाटन यहाँ पे किया गया है। तो इकतालीस हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मोदी जी के द्वारा लगाया गया है, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड अमृत भारत स्टेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, गोमती नगर स्टेशन यहाँ पे इसकी उद्घाटन यहाँ पे की गई है और यहाँ पे एक जो कॉस्ट लगा है वो तीन सौ पचासी करोड़ का आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड ये news था, ध्यान रखिएगा डेवलपमेंट्स को लेकर के है और ये उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है। तो ये था पूरा आज का करंट अफेयर। I hope आपको सारे करंट अफेयर बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। तो इसको अच्छे से कवर करते हुए चलेगा, नोट्स बनाते हुए चलेगा। जो लोग नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा और लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।